पार्ट 6 में हम देखते हैं सारे बच्चे फाइटिंग करने लगते हैं। तिब्बत अपनी चेयर तोड़ देता है क्योंकि सब फाइटिंग कर रहे थे। न्यांग बार बार चिल्ला रहा था कि फाइटिंग बंद करो। उधर जो बच्चे फेल हो गए थे, जो मीटिंग रूम में थे, उनको मजा आ रहा था। वे सब बैट लगा रहे थे, चिल्ली मार रहे थे। तभी वहाँ टीचर यानी आ जाती है। वो सबको डांटती है और पूछती है, तुम सारे बच्चों ने सोचा कि तुम आखिर हारे क्यों? सारे बच्चे अपने अपने बहाने बनाते हैं कि कोई टीचर से हार गया, कोई जंगल में खो गया, कोई एग्जाम पास नहीं कर पाया। टीचर यानी कहती है, मुझे नहीं लगता कि यही कारण है तुम सबको हारने का। जब तक वे बच्चे सेकंड राउंड पार करते हैं, तुम्हें अपने आप से पूछना है कि आखिर तुम हारे क्यों। अब सारे बच्चे एक सोल्यूशन निकालते हैं। माँ की सबको कहती है, जो भी चेयर पे बैठ जाएगा हम उसको नहीं उठाएंगे, लेकिन चेयर पे बैठने से पहले हम उसको रोक सकते हैं। सारे बच्चे मान जाते हैं। टीचर म्यूजिक स्टार्ट कर देती है। उधर प्रोफेसर ये सब देख रहे थे। वे थोड़े से निराश थे। वे कहते हैं, शायद मैं कुछ ज्यादा ही आशा कर रहा हूँ। उधर सारे बच्चे चेयर के लिए लड़ रहे थे। युग और जिंगजाई फैंग और न्यांग पे अटैक करते हैं क्योंकि वे सबसे वीक थे। वे उनकी सीट लेने वाले थे, पर माकी और वाइट जिंगजाई को संभालते हैं और फैंग को जल्दी से चेयर पे बैठने को कहते हैं। उधर तिब्बत और नाई युगो को रोकते हैं, न्यांग को जल्दी से सीट पे बैठने को कहते हैं। लास्ट में एक ही चेयर बचा था, उस पर जिंगजाई बैठ जाती है। युगो को सीट नहीं मिलती तो युगो जिंगजाई को फोर्स करता है और दोनों में फाइटिंग होने लगती है। तभी म्यूजिक बंद हो जाता है और जिंगजाई और युगो गेम में हार जाते हैं। फिर से म्यूजिक स्टार्ट किया जाता है। सारे बच्चे फिर से चेयर के लिए फाइट करते हैं। बच्चे चेयर पे बैठ जाते हैं, लेकिन फैंग उसके लिए फाइट नहीं करती। फैंग सारे बच्चों से कहती है, मुझे नहीं लगता मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ। वो विड्रॉ कर लेती है। टीचर बच्चों को कहती है, याद रखो, सोच समझ के गेम खेलो, एक से ज्यादा बच्चे भी ये गेम जीत सकते हो। अब 5 बच्चे थे, एक चेयर था। सारे बच्चे सोचने लगते हैं कि वे क्या करें। माँ की तिब्बत सब सोचने लगते हैं कि कैसे खेलें। माँ के सारे बच्चों को कुर्सी पे बैठने से रोक देती है और कहती है, टीचर जो कह रही है हम उसको क्यों नहीं सोचते, ज्यादा बच्चे इस गेम में जीत सकते हैं। अब कुछ देर सोचने के बाद मागी को आइडिया आता है। वो जमीन पे बैठ जाती है और कहती है, टीचर ने कहा था कि हमें अपने लिए सीट ढूंढना है, जगह ढूंढनी है बैठने के लिए, ना कि चेयर पे ही बैठना है। अब सारे बच्चे जमीन पे बैठ जाते हैं और टीचर सबको कहती है, तुम जीत चुके हो। सारे बच्चे बहुत ही खुश होते हैं। अब टीचर कहती है, नेक्स्ट राउंड प्रोफेसर अमीन के ऑफिस में होगा, वो तुम्हारा एग्जाम लेंगे। 5 बच्चे विनर थे, वे प्रोफेसर के ऑफिस में जाते हैं। प्रोफेसर अमीन उनको 1 घंटे का टाइम देते हैं, क्वेश्चन पेपर देते हैं और कहते हैं, 1 घंटे में तुम्हें क्वेश्चन का आंसर देना है। बच्चे जब क्वेश्चन पेपर देखते हैं वो पूरा का पूरा खाली था, पूरा ब्लैंक था। बच्चे क्वेश्चन करते हैं, ये तो पूरा खाली है, क्वेश्चन का तो हमें पता नहीं, हम आंसर कैसे दें। प्रोफेसर कहते हैं, मैं नहीं जानता। अब सारे बच्चे बिल्कुल कंफ्यूज थे। सब कह रहे थे शायद ये सबसे हार्ड क्वेश्चन है क्योंकि पिछले राउंड में हमें क्वेश्चन का तो पता था, अब की बार तो हमें कुछ भी नहीं पता। मागी कहती है, क्यों ना हम सब एक दूसरे की हेल्प करें, पर कोई भी तैयार नहीं होता क्योंकि विनर लास्ट में एक ही होगा, इसलिए कोई भी किसी की हेल्प नहीं करता और सब अलग अलग एक्सपेरिमेंट करने लगते हैं। कोई पेंसिल से पेपर पे ड्रॉ करता है और देखने की कोशिश करता है, कोई क्वेश्चन पेपर को आग के पास लेके जाता है, कोई पेपर को आइस पे रखता है, कोई पेपर को पानी में डुबो कर देखता है, पर उन्हें पेपर पे कुछ भी दिखाई नहीं देता। सब कंफ्यूज हो चुके थे कि वे क्या करें। आगे हम देखते हैं एक घंटे बीत जाते हैं। प्रोफेसर सारे बच्चों को बुलाते हैं और कहते हैं क्या किसी को आंसर मिला? न्यांग तभी सोचता है, वो टीचर को कहता है हाँ शायद मुझे आंसर मिल गया। इसका आंसर है कुछ भी नहीं। जब हमें क्वेश्चन का पता ही नहीं तो आंसर कहाँ से मिलेगा? प्रोफेसर कहते हैं तुम्हारा आंसर गलत है। अब न्यांग ने आंसर दे दिया था, इसका मतलब वो आउट हो चुका है। अब चार बच्चे बचे थे। प्रोफेसर अमीन उन सबको एक घंटे का और टाइम देते हैं। बच्चे सोचने लगते हैं कि इसका आंसर क्या हो सकता है। अब वे रिवर के पास थे। नाई कहता है ये बताओ तुम सबको अगर फोन मिला तो तुम क्या करोगे? वाइट कहती है अगर मुझे फ़ोन मिला तो मैं सबसे पहले पुलिस को कॉल करूंगी और इस Home school को जल्दी से बंद करवाऊंगी क्योंकि इसने सारे बच्चे को कैदी बना के रखा है। नाई कहता है ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, वो पुलिस को कॉल करने ही नहीं देंगे। अब वाइट कहती है नाई अगर तुम्हें रिवॉर्ड मिला तो तुम क्या करोगे? नाई कहता है मैं अपने डैड से पूछूंगा कि आखिर उन्होंने मुझे Home school में क्यों भेजा। अब तिब्बत से सब पूछते हैं। तिब्बत कहता है मैं अपनी मोम को मिस कर रहा हूँ, मैं उनका हाल पूछूंगा कि वो कैसी है, वो क्या कर रही है। अब हम तिब्बत की स्टोरी देखते हैं। तिब्बत की लाइफ में सिर्फ उसकी मोम है। वो बताता है कि उसकी मोम एक सॉन्ग राइटर थी, लेकिन जब से उसके डैड इस दुनिया से गए उसकी मोम बीमार होती गई। उन्होंने लिखना बंद कर दिया। उसकी मोम का सपना था कि तिब्बत Home school जैसे कॉलेज में जाए, एक फेमस कॉलेज में जाए और एक अच्छी करियर हासिल करे। प्रोफेसर अमीन तिब्बत के घर पे गए थे। उन्होंने उसकी मोम से बात की थी, इसीलिए तिब्बत के लिए रेडी हो गई थी Home school में जाने के लिए। अब मागी कहती है इस लाइफ में मेरा कोई भी नहीं है, मेरा कोई रीजन ही नहीं है। अगर मुझे रिवॉर्ड मिला तो मुझे नहीं पता मैं किसको कॉल करूंगी। बच्चे कहते हैं फिर तुम जीतना क्यों चाहती हो? मागी कहती है क्योंकि मैं क्यूरियस हूँ कि प्रोफेसर हमें एग्जाम में क्या देंगे, वे हमसे क्या पूछना चाहते हैं, वे हमें क्या सिखाना चाहते हैं। आगे मागी सारे बच्चों को कहती है क्यों ना हम एक दूसरे की हेल्प करें, क्योंकि अब तक हमने सारे राउंड में एक दूसरे की हेल्प की है तभी हम जीत पाए हैं और इस राउंड में भी हमें एक दूसरे की हेल्प करनी होगी। अब सारे बच्चे इस बात के लिए मान जाते हैं। अब सारे बच्चे मिलकर क्वेश्चन का आंसर सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तिब्बत को एक आइडिया आता है। वो कहता है शायद प्रोफेसर ही हमारे क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं, क्योंकि जितने भी एग्जाम हुए हैं वे सब प्रोफेसर ने ही बनाए हैं। चारों बच्चों को ये आंसर सही लगता है। उधर हम टीचर यानी को देखते हैं जो मीटिंग रूम में हारे हुए बच्चों को डांटती है और कहती है तुम्हें पता है तुम क्यों हारे? क्योंकि तुम सब सिर्फ अपने बारे में सोच रहे थे। याद रखो अगर तुम Home school में हो तो तुम सारे बच्चे एक दूसरे के फ्रेंड्स हो, तुम सारे बच्चों को एक दूसरे की केयर करनी है तभी तुम जीत सकते हो। उधर चारों बच्चे प्रोफेसर के रूम में जाते हैं और उन्हें आंसर बता देते हैं। प्रोफेसर को ये आंसर अच्छा लगता है। वे चारों बच्चे की तारीफ करते हैं और आगे कहते हैं तुम सब डिसाइड करो कि रिवॉर्ड मैं किसको दूं, क्योंकि फोन तो किसी को ही मिल सकता है। माखी नाय वाइट सब डिसाइड करते हैं कि वे तिब्बत को रिवॉर्ड देना चाहते हैं। प्रोफेसर अमीन तिब्बत को फोन देते हैं। तिब्बत सोचने लगता है और लास्ट में वो डिसाइड करता है कि वो फोन को यूज नहीं करेगा। वो कहता है अगर मेरे फ्रेंड्स इस फोन को यूज नहीं कर सकते, वे इस रिवॉर्ड को यूज नहीं कर सकते तो मैं भी नहीं करूंगा। टीचर बार बार कहते हैं क्या तुम श्योर हो? तिब्बत कहता है हाँ मैं इस फोन को यूज नहीं करूंगा।
अब प्रोफेसर अमीन चारों बच्चों की तारीफ करते हैं, उन्हें कहते हैं कि वे Home school में हैं, वे एक दूसरे की केयर करें, सोच समझ कर वे कुछ भी कर सकते हैं। अब प्रोफेसर अमीन अकेले बैठे थे, तभी एक टीचर आती है और उन्हें कहती है कि आपने रन के लिए दूसरी मेडिसिन स्टार्ट कर दी है। प्रोफेसर अमीन कहते हैं हाँ मैंने स्टार्ट कर दी है क्योंकि मैं पहले वाले रन को देखना चाहता हूँ जो हर बार जीतता था। टीचर कहती है ये तो गलत है, कहीं रन की लाइफ खतरे में ना पड़ जाए। पर प्रोफेसर अमीन कुछ भी नहीं सुनते, वे कहते हैं ऐसा कुछ भी नहीं होगा, Home school हर चीज की जिम्मेदारी लेगा। उधर हम चारों बच्चों को देखते हैं, नाई, तिब्बत, वाइट और माकी सब साथ में थे, ये बातें कर रहे थे। वाइट कहती है शायद हमें तिब्बत को नहीं चुनना चाहिए था, अगर मुझे फोन मिलता तो मैं किसी से तो बात कर पाती, हम तो जीत कर भी हार गए। नाई कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है, हमने बहुत कुछ सीखा। माकी कहती है ऑफ कोर्स हमने बहुत कुछ सीखा और एक चीज तो हमने जीत ली, वो है हम चारों की फ्रेंडशिप। तभी माकी एक टीचर को जंगल की तरफ जाते हुए देखती है, वो थोड़ी क्यूरियस हो जाती है। तिब्बत माकी को देख समझ जाता है कि माकी जरूर कुछ सोच रही है। आगे हम देखते हैं माकी सबसे छुपते छुपाते हुए जंगल की तरफ टीचर का पीछा करने लगती है। वो उस जगह जाने ही वाली थी, तभी वह तिब्बत आ जाता है। वो माकी को रोकता है और पूछता है तुम टीचर का क्यों पीछा कर रही हो? माकी कहती है मैं रन को ढूंढ रही हूँ जो मेरा भाई है, वो Home school में पढ़ता है लेकिन अचानक गायब हो गया। तिब्बत कहता है क्या वही रन जिसकी प्रोफेसर हर बार तारीफ करते हैं जो हमारा सीनियर है? माकी कहती है हाँ वही रन। उधर हम प्रोफेसर को देखते हैं जो रन के पास थे। रन के हाथ बंधे हुए थे, वो कुर्सी से बंधा हुआ था। प्रोफेसर अमीन उसके पास जाते हैं और कहते हैं तुम्हें पता है अब की बार कई स्टूडेंट इस राउंड में पास हो गए और उनमें से एक स्टूडेंट है जो हर बार मुझे तुम्हारी याद दिलाता है, जल्द ही मैं तुम्हें उसे मिलाऊंगा, उसका नाम माकी है। माकी का नाम सुनते ही रन बिल्कुल क्यूरियस हो जाता है। वो समझ जाता है कि उसकी सिस्टर Home school में आ चुकी है। वो थोड़ा घबराया भी हुआ था। प्रोफेसर अमीन रन का मुंह ढक देते हैं। ना जाने वो रन के साथ कैसा एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, कोई नहीं जानता वो रन के साथ आखिर करना क्या चाहते हैं। अब क्या माकी रन को ढूंढ लेगी? क्या वो अपने भाई से मिल पाएगी? और प्रोफेसर अमीन रन के साथ आखिर कर क्या रहे हैं? अब आगे क्या होगा नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे।